तुम्ही विश्व करता तुम्ही विश्व जोती में एतान भरता तुम्ही काल के काल हो चक्रणारी स्विकारो स्वयंग बंधना तुम्ही विश्व करता तुम्ही विश्व करता तुम्ही विश्व करता कि अर्ड़ाःाउ घड़ाई क्या रख़ा जब अंग। सब्सक्राइब चीडियों कर दो कर दो कर दो दो आप जो अपने बीवी को बच्चा के डिलिवरी के लिए अस्पाताल में दाखिल कर दिया है मैंने भी यही सोचा कि जब तुम सब पहरे हो और ठाकुर तुम तो जानतो हो इस उमर में हमारा यह पहला बच्चा है यही तो मैं कह रहा हूँ कभी-कभी बच्चों की डिलिवरी के वक्त ऐसी मुसीबतें पैदा हो जाती है कि दाईयां काम बनाने के बजाए बिगार देती है ठाकुर कभी-कभी ऐसे होता है हाँ मगर अस्पताल में नहीं बठो बठो अस्पताल में अरे तुम तो ऐसे डर गये जैसे ठाकुरा इनके बजाए तुमें बच्चा होने वाला है तुम भी थाकुर तुम तो चानते हो हम दोनों को बच्चे की कितनी आर्शुती भगवान करे सब ठीक हो जाए जैस्वन घबराओ मत सब ठीक हो जाएगा अच्छा ठाकुर साब ठाकुर साब जैस्वन्त जैस्वन्त नर्थ तुमारा नाम पोकार रही है अच्छा मैं हूँ ठाकु जैस्वन्त सी मुभा रखो ठाकुर साब लडका हुआ है मुभा रखो ठाकुर लडका ठाकुर लडका हुआ है अच्छा नियुक्त अच्छा तो मैं घर से भर के बेजुआ अच्छा अब प्रफिरंस मिल सकते हैं वो वो मेरा बच्छा है अब मेरा लड़का है यह भी लड़का है साथ पॉंकर कितना प्यारा बचा है अब बिचार की मा मर गए अब जब लड़का मुबारक हो अब भगवान में हमारी सुनिकेर से मगर भल पेटा दिया वो मुझ पर गया यह तो उपर तुने देखाए अब ही नहीं महलाने के बाद मा के पास लाते हैं अच्छा कर ईम्या हो अब भाते हैं साथ अजिय सुनिकेर अलो प्रॉडाै कर 늘ख प्रॉड़क नही कर अड़केर कर दो मैं थ्संало जाइछ, प्हुन करत कुमूछ जाइछ! जाओओ.. वे बदाएछ, वे बदाएछ.. जाओड़! जाएगज दिनेख़ दूँन्धानो! लवि, लव से लवर में। लair लवाय scripts लवि, लवня से लवए बस्तों सुने, दक्टर? नर्स? दक्षूर साथ को इंका बच्चाएजी दक्टर अबच्चा? जा इत्रोपिसे जा, जा यह है यह है इननी से एक चाट ली जए ठकुर साब चाट लो? क्या चाट लो? दस, मुझे मेरा बच्चा चाहिए, मेरा खून चाहिए, मेरी जान चाहिए मगर आग के विज़े से यह दोनों मिल गए कुछ नहीं यह कुछ बिली के बच्चे नहीं जो खूचरत दे का चाट लिया चाहिए यह किसी लावारिस की आउलाद है, यहा कुछ जख्रण सीं का बच्चा है जाओ अपने इंचाज को बला कर लो, सारे अस्पताल को यह करथा करो इस हाट का नहीं जाच का बता मेरा बच्चा पूंपे, जाओ जाओ वो, वो अबे तक बच्चे को लेकर नहीं आए गबराओ नहीं भावी, मैं अभी देखिया तो आइम एक्स्ट्रिम्ली सॉरी ठाकु साहब दरसल बाच यह हुई कि इन बच्चों को आग से बचाने के लिए कोई अगठे यहां छोड़ने और अब यह आपस में इस तरह मिल चुके हैं कि इनका पहचानना भी मुश्किल है लेकि इनकी नर से कहां मर गई थी ठीक यही हुआ ठाकु साहब वो बैचारी भी मर थी डाक्टर यह हमारे मरना चीज़े का सवाल है यह बच्चोका मामला कोई खेल नहीं देखर मैं सब समझता हूं नहीं द नहीं दक्टर यह बच्चे हम दोनों का सहारा है जानना कुछब करो डाक्टर कुछ भी कराऊ और यकीन के साथ बताओ है इनका मेरा बच्चा है तका बतारहे ने 2002 sagte ठाकूर, मैं लुट गया, ठाकूर, देख लिया, अश्पतार में लाने कर दीजिया अगर हुआ क्या? आओ, आओ मेरे साथ, मेरा बच्चा दूसरे बच्चे के साथ में ला दिया ना कुछ सुबूत ना निशान इसमें कौँछा मेरा है इनसान के बच्चे, चालो के बच्चे बनगा यह से गाम लो, जस्वंत डॉक्टर, यह दूसरा बच्चा किसका है? वो तो रिजिस्टर देखने से मालूम पड़ेगा, ठाकू साथ तो चलिए ओफिस चलते है, आओ जस्वंत भब्राओ नहीं जस्वंत, आओ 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 ताकू है, जस्वंत अरे, इसमें तो लड़के के बाप का नाम ही नहीं है खाकू साहब, यह बच्चा शहर की बहुत मशूर नाचने वाइवाश क्या? वे नर्टकि का बच्चा समल हमनेक हम इस बच्छी क लिए क्या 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 मनते नहीं मानी जात्रामे कहां कहां कि दोकरे नहीं लिखाई अग्वाब यह तुम्हें प्यादिया कि यकीन मानिये ठाकुर सहाब अगर हमारे पास में कुछ होता है तो हम जरूर आपकी मदद कर ऐसी हालत में हम दोनों बच्चों को लिए जाते हैं बने लिए अगर देना है तो मुझे मेरा बच्चा देड़ो नहीं तो मैं तुम्हेरे एस्पटार में हिला कर अगर इस गाम लो अगर तुम समझते क्यों एक बच्चा तुम्हारा है अगर दूसरे बच्चे का वारी साकर दोनों को ले गया तो जानते हो क्या होगा वयाद का अगर दूसरे बच्चे का वारी साजा तो हमारे पास थेदी तो अब कियाम और गुठलियों के दाम किसमत हो तो ऐसी हो ले ले गए थे एक और ले के आये दो को सुना था ऊपर वाला जब देने पर आता है चृपकर फाणकर देता है और आज मालूम हुआ कि अस्पतार मिलता है कौन जाने वाले की निशारी को मुझारा पता है हाटी के दाथ खाने के और दिखाने के और कि अन्धेरी रातों में किसी जाने वाले को भला कौन पैचान सकता है मैं कर उपनी जबान है हर बात की हद होतीं representative को मानना यह कहां का इंसाफ है यह बेचारा खुद अपने दुख में बरा जा रहा है और तुम लोग इसके जखम पर नमक छेड़ रहे हो शर्म आनी चाहिए तुम हमें नहीं इन्हें आनी चाहिए नर्टिकी के लड़के को घर में लाकर रखा है लेकिन हमेशा के लिए नही उस समय तक के लिए जब तक यह नहीं मालूम हो जाता कि ठागुर का कौन हो नर्टिक का कौन लेकिन ठागुर तुम यह भूल रहे हो अगर घड़े में जहर की एक बुंद गिर जाए तो पानी के साथ घड़े को भी फेक दिया जाता है क्या तुम्हें समझते हो नर्टिक कि लाका जिस घर में रहेगा घ्रादी वाले वहार रिष्टा जोड़ेंगे मैं रिष्टा जोड़ूंगा कि थाकुर तुम्हां यह मेरी जबान है थाकुर हरनाम सिंकी अगर परमात्मा ने मुझे लड़की दी तो तुम्हारे ही घर बहुबन कर आएगी थाखकुर तो इसको मैं अपना खुन भी पिला दूँ इस पाफ के गठ्ष्री को में आत मेन ललगाऊंगी एक बच्चे के मा नाचने वाली है उसमे उस बेचारे मासम का क्या तसूर है दुनिया नम पर उंगली उठाकर यही कहेगी न कि हमने नाचने वाली के बच्चे को दूद पिलाया फिर कौन हमें अपने घर में घुसने देगा बीबी जी मेरी मानियन तो आप उसी महले से दाईयां बुलवा लीजिए तुम मुझे उपदेश देने आई हूँ चली जाओ सम्याह से खड़ी की हो चली जाओ निकल जाओ सम्याह से निकल जाओ यह सब दाईया कहा जा रही है जहन्नब में क्या करी हो कियो की दूलने वाली क्यांतल 야 करी के उन्हें आरिफ बच्चों को दूलाक्र से का कर दिया क्छों किसा होगा देश तो क्या हो जो मैं अपना दूलाओंगी दूनों को नहीं नहीं दूब औबखनका लोगमनी आइसा उत्रम तो क्या नहीं दोनों को भूख से मर जाने दो नहीं नहीं लेकिन कुछ और होना चाहिए अगर तुमने ऐसा किया तो बड़ी जगहसाई होगी कोई हमारे घर का पानी नहीं पिएगा लोग हमसे दूर दूर रहेंगे लगर क्यों कि इन में से एक नातने वाली की अउलाद है जलील लावारि दूसरा उससे बिजाजा लावारी सो जाएगा जो हमारे इसामने भूख से तडब तडब कर मरेगा त्यरो रुकमनी मैं कोई और आस्ता निकालता हूं मैं और दाईय बलवाता हूं अब मुझे ने रहा जाता रुकमनी कल की तो सोचो रुकमनी तुम कल की सोचो रही हूं रुक्मनी, रुक्मनी तुमने अच्छा नहीं किया, रुक्मनी अच्छा नहीं किया यह तुमने क्या किया भग्वन, तुम तो जानते थे हमें अलाद की कितने अर्मान थे दिन रात हाथ जोड़े तुहारे सामने खड़े रहे, कहां कहां जाकर तुझे नहीं पुकारा मैंने तो समझा तुने हमारी सुन ली, लेकिन ये कैसा नया खेल रच दिया मुझे नहीं पाया तुम्हारा ये खेल मुझे नहीं पाया बोलो दयालु क्या यही कुम्हारी दया थी अलाट पाका भी में हुश न हो सका तुमने मेरे अर्मानों का गला खूड़ती बोलो भगवन, ऐसा क्यों किया? अजसा क्यों किया भगोन, अजसा क्यों किया, अजसा क्यों कौन जाने मरने वाले की निशानी अपनी ही समझ कर उठालाए हो क्चक्द्टाइट occupation कि अजसा क्यों कि अशसा कि अजसां रव़ कारी कि क्यों कि अजसा है कर दो कर दो कर दो कर दो कि महलें और सब्कुन मैं वह अगर्श हमारा माली के आप से मिलने आई अच उंसे बैठने को खोमी आता हूं ये क्रश्म कनारी, ये मेरे भाण्जे को इस महल में लाने वाले भगवाद, एक ऐसान मुट्पेव ही क्या है. आप कौन साहबर? बाखे बिहारी, उस्ताद बाखे बिहारी, नहीं समझी, कुछ और भ्यान करूँ, दरसल मेरा दादा उंचा गड़का साला था और बाख नीचा गड़का, ऐसे तो मैं भी किसी राजा का साला हूँ, पर कुछ गड़का नाम यार नहीं आता है, यार यही बुरी वास है कि मैं भूल जाता हूँ, अच्छा, तो खानदानी सालों के घर आने से हैं आप? जी हाँ तो यहां किसके साथ रिष्टा जोडने के लिए आया है, रिष्टा जोडने नहीं साहाब, रिष्टा तोडने आया हूँ, क्या मतलब? नहीं समझे, कोई जल्दी नहीं समझता, ठाकुर साहब मेरे एक बेहन थी, उसका क्रिया करम तो अस्पताल वालों कर दिया है, पर सु तो उस बच्चे के मामा हुआ है अजी साफ मामा हूँ गावा थोड़े हूँ आप तो कुछती लग में लगा है बड़ बड़ तो तुम उस बच्चे को पर चाल लोगी है क्या बात करते हैं। अपना खून है कोई मजाक है ठाकू साथ जैसे उस बच्चे पर उंडी रख दूंगा ना भांजा मुस्करा के हाथ उठा देगा जैसे कह रहा हूं मामा गवद में देले गवद है अचा तुम यहीं चलो मैं बच्चे को लेकर आता हूं हां जगो जाना रही हां बागल जाने के लिए थोड़े ही आया हू देखता हूं भांजे साथ कैसे पैशानती है यह बाजरी वाली इस तफले सारंगी से पिंट छड़ा दे पूरा पांच इुपए का परशाइद बाटूगा बले किसी की देवकां चुपर है प्रभू सुना है तारे हैं तुपने लाखों हमें भी तारों जुपने सुनिये तुम शिकर मत करो मैं सब शिकर दूगा हां लिधारी आपके लिए मेरे भांजे को हां देखो यह है मेरे बहन से बिलकुद शकल मिलती है अच्छा इसकी शकल तो और भी ज्यादा मिलती है इसा लगता है जैसे दोनों ही मेरे भांजे हो यह क्यों है अरे भी खामोस क्यों हो अपने भांजे को पहचानू हा यह तो रोड़ता है यह आपी का रोड़ा वह है आजा वेटी आजा कि अब क्या होगा मैं कि खुचकर में हूँ कल का चोकरा मेरे तजर्वे पे हास साथ कर गया फैर कोई बात नहीं दोनों में से कोई साभी दे जीए लेकिन अभी फैसला तो वह नहीं तुभारा कॉन सा बच्चे है अगर मेरा बच्चा आपके घर रह जाएगा तो भी आप घाके में नहीं रहेंगे आखिर वो भी आप जैसे किसी बड़े खांदान वाले की अवलान है कोई आसमान से थोड़े गिरा ने यह कभी नहीं हो सकता बस घवरा गये खाकर साथ आप हमारी परवाना करें हम तो अपने जैसा मिरासी बना देंगे बैया जरा मेरी तु सुनो अभी अभी तुम कह रहते अच्छे को ले जाकर बुरा बना सकते हो तो क्या हम बुरे को अच्छा नहीं बना सकते क्यों नहीं बना सकते यही तो मैं भाई साब को समझा रहा था इंसान का बुरा या भला बनना उसकी परवरिश पर मुनस्सिर है ना के खून पर तो ऐसा करो अभी दोनों बच्चों को यहीं रहने दो बड़े हो जाने पर फैसला हो जाएगा यह हुई ना पते की बार रहताब से तो आप यह पर इसमें भी एक जगड़ा जगड़ा कैसा है मैं इस बच्चे को देखे यह क्या कह रही हो तुम ठीक है तो कह रही हूं जब हम इनका बच्चा रख लेंगे तो क्या इने रहने के लिए जगए नहीं देएगे चीक है अब जो तुम्हारी मर्जी में आयकरो उससे कोई मतलब नो बहन भाई साब कुछ नाराज होगा है ऐसे कोई बात ने सब ठीक हो जाएगा गिर्थारी जी गिर्थारी इन्हें वह गोल कमरा खोल तो बहुत अच्छा चलिए कर दो बहुत अच्छा चलिए जू मेरे जू मेरे वो मेरी गोद में तारे जू मेरे जू मेरे जू मेरे जू मेरे वो मेरी गोद में तारे जू मेरे एक तो हीरा एक है मोती लागे सूरत प्यारी आज खिले है फूल खुशी के गोद भरी है हमारी जू मेरे राज दुलारे जुने जू मेरे जू मेरे वो मेरी गोद में तारे जुने मेरे उमर भी लागे ललन को दुखडे पास न आये चांदर सूरज से बढ़ कर ये जग में नाम कमाए जू मेरे जू मेरे जू मेरे जुने दुलारे जू मेरे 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 जू मेर आए मिलन की भोर सुहानी जाए मम तालोरी पच्च पन खेले आए जवानी लाए दुरहनी आगोरी जुमेरे जुमेरे ओ देखो लाल हमारे जुमेरे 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 जुमे लजटे लाला बाले कि देखो बेता कितनी तक्रीफ है बेचारे को ऐसे आजमी पर हमेशा दया रखना कि अजया अजय को अजया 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 नमस्ते करो बेटा चाचा जी को जीती रहो जीती रहो अरे गिधारी बने ठाकुर आयं चावा लेकरा तुमने ठीक ही सुना है जब से आशा की माह में छोड़कर चली गई है घरा में खाने को दौड़ता है हम यहां से कहीं दूर चले जाना चाहते हैं ठीक है तुछ दूनों के लिए बाहर हो यहाओ कुछ दिनों के लिए नहीं जस्वान मैं तो तुमसे लंबी छुटी लेने आ अब वहावी अक्सर यहिए कहा करती थी मगड़ागर परतेश जाकर वो शादी को वादा मत भूल जाना जसुन हर नाम अपना वादा कभी नहीं बूलता लेकिन मेरी भी एक शर्थ है याद है न ओ हाभाः याद है लड़का तुमी चुनोंगे गई न हाँ बिल्कुल ठीक अच्छा जस्वंत, उन दोनों में से किसी का रंग निखरना शुरू हुआ जैने? अरे ठाकुर उनमें से किसी का रंग नहीं निखरा मगर यहां तो भाँके विहारी ने रंग बदलना शुरू कर दिया जस्वंत, मैं एक बात जरूर कहुंगा कि तुमने उसे घर में रखकर अच्छा काम नहीं किया क्या करूं ठाकुर उनमें से एक बच्चा उसका दिया इसलिए घर में रखा है नहीं तो मैं उस कमभग तो कभी का धके मार के बाहर निकाल देता हूं वच्चो को बुलाओ जाने के पहले एक बार फिर इमत्यान दे लिया जाए हम आपको देखते ही स्कूल के काम छोड़ा है सोचा के स्कूल का इमत्हान बाद में दे देगे पहले तो चाचा जी का इमत्यान पास कर रहा है आज और भी बताता हूं अच्छा राजा ये तुम्हारे पिताजी है ना है तो आपको कुछ शक है नहीं शक नहीं मैं तो वैसे ही पूछ रहा था अच्छा राजा तुम ये बताओ अगर तुम्हारे पिताजी तुम्हें कुट पढ़ने के लिए कहें तो तुम क्या करोगे नहीं मेरे पिताजी पुल्ट पास करो डिगरी लो अपने मामा का नाम राशन करो चलो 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 वक्त खरांदा करो बड़ाई बद्वक्त भी नहीं है लेकिन ठाकूर भी तो कुछ फैस्टा तो हुआ नहीं जसवन मा फिर कहता हूं एक दिन खून बोलेगा और ज़रू बोलेगा समाचार जब लक्षमन पाये ब्याकूल विलख बदन वुछिधाये मा रामचंदर जी और लक्षमन जी दोनों एकी मा के बेटे थे नहीं बेटा थे दोनों अलग-अलग मासे थे वरंतु उन दोनों में इतना प्रेम था कि कोई ये नहीं कह सकता था कि वो दोनों एक मा की जी यहां अपयास बंजाओ तुम पर बाताम की का थे मारें समयक्ता थे मुंशे में सबन्सा हज आदे नहीं को सबमाबा विफ्तनति का दिन करेश्यचे ग guidance विलग्ठ से बंदेल पर उन तो दूसरे किन्य लेना बास दून लिया तुवे मेरा असनी मांजा है बुल मामा कि लुख चकर रहे वीस साल से तुम दोनों मुझे दूखा दे रहा और याद रखो मैं भी सब तक मरने वाला नहीं जब तक असली बाद जाना डूंबलू ये बात है मामा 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 जरवाले खाएं चकर ऐसा है अपना चकर प्यारे मामा, सारे गमापा जानी सानी नAnt बामा, ओ मामा, ओ मांगा रेसा मामा, घरवाले आएं चकर, ऐसा है अपना चकर, चकर में तुम नहीं आना, प्यारे मामा, जो असली है कभी उससे खटाएं हो नहीं सकती जो नकली है कभी उससे वफाएं हो नहीं सकती अरे नहीं भई नहीं अहाँ अब बुरा हो वक्त तो साया भी अपना दूर रहता है सुवफादारी का शिक्वा क्या दमाना ये ही कहता है अरे क्या असली है कौन भैया नकली है कौन भैया हो मामा क्या दो मामा मामा क्या हो मामा हो मामा मामा घरवाले खाएं चकर ऐसा है अपना चकर चकर में तुम नहीं आना ना प्यारे मामा ओ मामा ये दुनिया है यहां अपने भी आखे फेर लेते हैं अगर कुछ नाम हो जाए तो आकर घेर लेते हैं आज जहां वाले मुहबत करके वादा क्या निभाएंगे सच है भाई हुए है आज बेगाने हमी परताने कते हैं हमी परताने कते हैं अरे कैसे ? हसली है कौन भाईया ? नकली है कौन भाईया ? हमामा मामा करवाले खाएं चकर एदा है अपना चकर प्यारे मामा. घर वाले काएं जकर, ऐसा है अपना जकर, चकर में तुम नहीं आना, प्यारे मामा. यह क्या शोर मच्चा रखा है अब इन दोनों के यह धंगा सिखाना शुरू कर दिया सिखाना थाकर मैंने तो इन लड़कों में वो रंग भरा है वो रंग भरा है कि जिसे देख के बड़े बड़े उस्तार अपना सर पीच लेंगे अब तो मुझे भी इनसे कुछ सीखना पड़ेगा वागे विहारी के बच्चे क्यों इन दोनों के मिलासी पर आना पतुला हुआ है तुम भी तो बड़े ठाकर के साथ रोल रोल नए इंसान लिया करते थे किसी दिन अनाड़ी को मेरे हाथ में धमा देते तो मैं घर का रहता ना गाट का आखर मुझे भी तो अपने से करती बागे भी आड़ी ठाकर एक ही डार के दो फूल होते हैं एक भगवान पे कड़ता है दूसरा मुर्देते आए कि पस्फिए लगशन के और आगे मेरे अगा मींदाइं हांक आगे है मजा है इस टब का उतसे ही णी में आपने दीज लगा स्टा अक वैं ओवाश्य कह और शूमार्य आप मैं यहां जोडने गया था क्या मुझे यहां रखो सोवार जरस्ती तो रखा था कान खोल कर सुर लो मैं यहां एक मिलट भी नहीं रहूँगा खबरदार जो मुझे रोका हाँ मामा जाने वाले को भला कौन रोक सकता है अच्छा मेंड़की को भी जुकार हो गया अभी जाता हूं अब यहां अज़िए वाद अब मुलाइजा हो श्यार लिगा है रूबरू शहिंचाह तबला वसारंगी मालिके नाचू गाना सारे जहांके मामा तश्रीव लेगा रहे है के मुझे अपने साथ ये मा मां मा तुमारे साथ जाओंगा मैं जाओंगा तू गणोंता दो गया महाला था ऐसी भद्धी बात ये करते शर्म नहीं आती इतने वड़े हो गया और बात करना तकी तमीस दिवा सारे जलेबात बाप में मारी तीडड़ी और बेटे तीरंदार बड़े आए जाने वारी यह धारी सुख्या तुम सब कहां मर गए अरे मैं चली कहां है अरे लागा रही हो ओ लाओ खामखा इपने देर कर देखे अरे सुना तो अब और क्या है आशाफ सियानी हो गई होगी ठाकुर से जरा ब्या के बाद छेड़ कर देखो न त्यावाट कर रही हो क्यों क्या हुआ अरे बारा बड़्स के बाद ठाकुर विलायस से आये हैं वहां लोगों के सामने मैं यह कहूं कि ठाकुर अपनी लड़की की शादी हमारे किसली लड़के के साथ करोगे यह मुस्से नहीं होगा त बाके भाईया बाके भाईया थातुराइन कभी तो अकल से काम लोग अधरन सिंग कावभई कैसे हो क्या बताओं एक एक की सूरत देखने के लिए तरसा था मया चलिए अच्छा हुआ कि हम लोग याद तो आते अच्छा वे भावी और बच्चा तो मदे मैं ना बच्चा बच्चा तो एक बच्चे का बाप भी बन गया थाकुर तुम तो इतने बदल गया पैचाने नहीं जाते बड़े ठाकुर जमाने ने मुझे बदल दिया और तुम दमाने के साथ बदल गया अच्छा ये तो बताओ कहीं हमारी होने वाली वहुक्त तो अपने रंग में नहीं रंग लिया जस्वन्त हिंदूस्तानी चाहे जिस लिबास में हो वह हमेशा हिंदूस्तानी रहता है अब यारी है खुदी देख लेना किस रंग है आओ बैटी य यह हैं तुम्हारे जस्वन्त अंकल जीती रहो जीती रहो वाह विलायत रहकर भी तुम यह सब नहीं बूले मैं तो यह समझा तुम यह कहोगी हलो हाँ दूदू अंकल यानि के मामा किसने मुझे पकारा कौन है मेरा चाहने वाला लो यहां भी आ गये बच्चों की मामा नमस्ते बड़े थात बहुत दिनों बाद तक्षीफ लाए तुम्हें किसने बुलाया था कमाल आप तो बिलायत क्या गए अपने देश के रस्मों रिवाज भी बहीं छोड़ा है घर आये हुए महमान की क्या इसी चरह इज़त की जाती है यह शरीफ का घर है और यहां शरी जाओ थाकुर मैं यहां रहने नहीं आया बहु देखने आया वर्ना लड़कों को क्या जवाब दूगा आ तुई है ना मेरी बहु अंधेरे घर में खड़ा कर दो तो जाला है जलीर कमीने चोटा मोल बड़ी बाद पिताची तु जाए आज आज़ी कोई बात नहीं बेगा तुम जाओ क्यों ठाकुर आ गए ना अपमी ठकराई पे और जो मैं भी अपने कंजर पने पर आजाओ और तुमारे एक जापड़ सीथ कर दू तो क्या इज़त रह जाए इस भरी मैफिन में तुमारी शहर भर में दंडूरा फिट जाए पक्वारों में मेरा नाब उपर हो तुमारा निके लेकिन नहीं हम लोगों का खून तो हमेशा गालियों का जवाब सलाम से देता है जाओ छोड़ दिया तुमें अगर नाम चाकरों की मजलिस में मिराशी भी बुलाई जाने लगे सुल लिया जश्वंत लेजाओ इसे अगर तुम हमारे साथ उतना बैठना चाहते हो तुम से घर की चार दिवारी में बंद रखो वन्हां बहु भी इसी के मौले से दूढ़ लेना कि अधिन के सांप आखित उन्हें डस लिया अपना मान बढ़ाने करें दूसरों को हर्जदा दलील करता फिता है कंदी ने अपनी अवकात भूल गया चला जा चला जा में इन अधरों के सामने से और मेरे घर में कदम रखा था तुक्रे तुक्रे कर दूदा वाँ खुब खर्बूदे को देखके खर्बूदे में रंग बदला एक ठाकुर अपनी लड़की देने से इंकार करता है और दूसरा मेरा लड़का ही अजम कर जाना चाए तो ले जा अपने लड़के को दवाओ यहां से ले जाओ फिर सोच लो ठाकुर कौन सा ले जाओ र निक को अपने दिल का हूं करना होगा है किया कि में जुक्त हम एक जो ही रहे खुश रहे था पाले फूले जाओ ने अपना बच्चा राप कर दिया मैंने अपना बच्चे दान कर दिया आजा के बस तेरा इंतिजार मेरी तन्वार तेरा लिए बेकरार चुप रह चुए देखता नहीं शेर करता है आराम उठूंगा तो करतूंगा तेरी नींध आराम न तू यू हाँ कैब अब दिल है सब जाहर पसीने से मैं तल्वारे उठाता हूं नहीं डरता हूं गीदर से ये बात है ये बात है ये बात सची का लाना तो उठेव उठेव ये बंदर की तरफ पूज रहा है तो तुम जालो क्यों मार रहा है? तुम जालो क्यों मार रहा हूं तुम जालो को अब तुम जवान हो गया हूं तुम जवान हो तुम पिताजी और मामा लड़की देखने गए है और तुम यहां बच्चों कैसे हरकते कर रहे हूं लड़की देखने गए है कभी ऐसा सूचा? इश्वर जानता है बेचा मेरे दिल में कभी ऐसा ख्याल नहीं आया और आये जी क्यों तुम दोनों ही मेरी औलाद हूं गलत दिल को गलत दोनों नाचने वाली की औलाद है मायराम तुम्हें राज नहीं आया चप्ट कहते हुए तुमने मुझे भी नाचनेवाली बना धिया ये मैं नहीं कहर रहा हूँ सारी दुनिया कह रही है अगर अम्रत में एक वुम्जहर मिल चाहिए वो अम्रत नहीं रहता रहा जहर हो जाता है क्या जवाब दूँ कैसे उनकी जबाने बंद कर दूँ जबके हम दोनों जानते इन में से एक लगा हमारा नहीं तो बड़े बहातुर हो इसी बात का धोनोरा पिछते राह करूँ सुबार का बच्चों के सामने ऐसी बाते नहीं कहते हैं अब कुछ समझने की जरूवत नहीं है बड़े ठाकुर ने आज सब खत्म कर दिया अधरी मेरे मूँ पर कह दिया ठाकुर वहु भी बांके बिहारी के महले से ढूंड लो और भेजो उस मिराजी के बच्चे को वहाँ मैंने नजने कौन सब पा गिया था कैशो मुझे कुछ भी नहीं कि इसाता कर दोर्ग मुसर्दों तो यह मत्यूंय इस घर में कभी शांती मिलिघ शांती नहीं जाओ स्टेश, हाई जालाग, माच सु मुझे! राजा? राजा, पिता जी जब लोगों के ताने सुनकर घर आते हैं, तो में पिता जी जब लोगों के ताने सुनकर घर आते हैं, तो मेरा जी चाहता है भाग कर कहीं अपने मूँ छुपानों, उसे क्या पाइद है? नेक आलाग का तो फर्जा कि अपने माँबाब के खुशे के लिए सब कुछ कुछ बंद करते हैं, अब हम बच्चे नहीं रहें, सब समझते हैं, इस घर में जो हो रहा है उसे देख भी रहें, तुम भी जानते हूं, मैं भी जानते हूं, हम दोनों में से एक इस घर करने हूं, और अगर हम इस घर को आबाद देखना चाहते हैं, तो हम इसे एक को खर छोड़ना हूं, ये तुम क्या कह रहें? ठीक कह रहा हूं, सिर्व घर ही नहीं छोड़ना होगा, बल्कि जिंदगी के वो नीच काम करने होगा, जो हर बुरा आ रमेश हां, जब तक हम में से एक नाचने वाली का नहीं कहलाएगा, दूसरा ठाकुप का नहीं बन सकता हूं, और तभी पिताजी के आँखों में वो चमक आएगी, जो हम दोनों देखना चाहते हैं, तभी ये खानदान, ये घर, ज़रूर आबाद होगा, राजा, मैं रमेश, मैं जाँगा, रमेश, तुम नहीं समझते हैं, रजम जाँगा, सुन रमेश, जानता हूं, कि तुम भी पिताजी के खुशी के लिए सब कुछ करना चाहते हैं, लेकिन भई ये दुनिया बड़ी पेर है, तुम इसका मुकाबले नहीं पर सबोगे, और तुम कर लो तो पर तुम क्यों नहीं माले तो इस तरह तो ये सवाल कभी हल नहीं होगा रमेश ये घर कभी आबाद नहीं होगा तुझे कैसे समझाओ ठीक देख भगवान की मर्जी से हम दोनों इस घर में आए एक साथ पले एक साथ खेले अब उसी की मर्जी से हम दोनों में से एक इस घर को छोड़ कर जाएगा लेकिन राज़े ये कैसे मालूं होगा कि भगवान हम में से किसको भजना चाहता है अब अधर कि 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 देखो रमेश कि भगवान के सामने दो दिये जल रहे कि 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 इसमें से एक तुम्हारा और एक मेरा और जिसका दिया पहले बुझ गया सम्ज़ भवान उसी को भेजना चाहते है मंजूर है मंजूर मंजूर पापट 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 मंजूर पापट रमेश, देखो रमेश, भगान ने अपना फैसला सुना दिया ने, मैं यह नहीं मानता है यह सब ज्ञूट है जलत है, बकवास है राजा मैं तोझे नहीं जाने दूँगा नहीं राजा, मैं तेरे भीना नहीं रहता रमेश, एक दिये के बुझ जाने से तुम दर दर के ठोक रखा और मैं घर बठा आराम करूँ यह कहा का इंसाफ है, मैं तुझे नहीं जाने दूँगा यह तो दय करके बात हुई थी है ना कसम खाऊ, यह राज किसी से नहीं कहोगी मुझे भी साथ ले चल राजा तुम तो पच्चों से भी गए गुजरेगो रमेश अगर हम दोनों चलेगे तो यह जगा कैसे हल होगा रमेश, हम दोनों तुझ घर को आबाद देशना चाहते हैं बरबाद नहीं करना चाहते राजा मैं तुझे देखा कि अनने पर दुद रहे जोगा तो तर्धा आ तो यह नहीं रहे जोगा तथे वारों के पार चले जाने से रष्ता थोड़ी तूट जाता है अब मैं कर राजा मैं तो हमेशों तो आब साथ मेशों तो आब साथ पाई ये, बुझे तुम परवी च्वाष्ने का बहुत, तुम रुम्से तो गादिया हुई पुम राइब कर दो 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 कर कर दो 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 हुआ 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 है हुआ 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 है कर दोले टारिया लगाये धरी लगाये महरवाण मैं भी जुआ खें लोगट रहे पैसे देख्ने कि अरे यह तो ठाकुर जस्वन का लड़का है जुआ खेल रहा है कि अरव आरह जोनाखा है जुआ खेल पर गाने में लिवार्म काट है बेलिया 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 धिगिसी पहारों में तुमने इशारों से दिल मेरा दिल मेरा लेलिया देखो जी हजारों में तुमने इशारों से दिल मेरा दिल मेरा लेलिया बेलिया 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 लाला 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 चान का छल के पैमाना जाल मेरे मसकाना त्यार का जाम फिलाना जलना जाये जमना धूंके राज कहे हाथों में हाथ देहे निल का गन दल आ देलिया बेलिया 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 ये जिस पहारों में तुमने इशारों से दिल मेरा लेलिया पैमिया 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 कर दो कर दो मैं तो चंधा से घुरी मात सुनो जरा छोरी प्यार करूँ चुरी चुरी दाल के मैनों की जोरी हमने तो जान लिया तुमको पैचान लिया दुनिया जले तो जले आ हमने तो जान लिया तुमको पैचान लिया दुनिया जले तो जले आ फेमिया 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 देखो जी हजारों में तुमने इशारों से दिल मेरा दिल मेला देलिया बेलिया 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 है लगई लगई मेर लोप लगशित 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 . . . . . . . . कर्णू läng ingred表 कर्णू कर्णू चलिप जाना थि स्वीं! कर्णू! जोज जाना! बुरिण Newton! कर्णू हाँ illustrate कि राज अभी तक नहीं आया अरे अचोटे सरकार को बुला ना मालती है चोटे सरकार तो कम्रे में नहीं है नभी अभी देख आ रहे हैं ये सुबह सुबह कहां चला गया तुमसे कुछ कहा बेते मां मुझे भी नहीं मिला सुबह संब हेलो, हाँ, मैं ठाको जस्वन सिंग बोल रहा हूँ क्या, राजन शराब भी, क्या कहते हूँ, जुमें पखा गया, और और शुक्त खाला जो बन है, अठीक ही, मैं भी आता हूँ क्या बात है, इस्पेक्टर्ण रेफोन किया, राजने शराब भी, जूबे पकड़ा और शुक्त खाला ते बंगा, नहीं, मेरा राज ऐसा कभी नहीं सकता, यह नहीं सकता, यह नहीं सकता, लेकिन उसके पास इतना रुप्या आये कहां से, मालिक, मालिक, क्या हुआ, गजब ह तुटी पड़ी है, और रुप्या गाइब हो गया, राज हवालात में बंध है, राज जूए में पकड़ा गया, अच्छा, अजी क्या हुआ, अजी क्या हुआ, पाप कच गया, रुकमनी, अब मैं चैन से जिंदगी बसर कर सकूंगा, इस दिन का बरसों से इंतिजार था, अजुआ भूदे ना पहल जाए, ठकए कि हनी गई, कुटे की दाग पहिचा डे ले गई, अरे वाद ध़्वान वा, तेरे आद बेर है अंदेर नहीं है, नहीं मैंने मनूढ, किसने किसी और कहा से, ज़रूकिसी और कहा से, बढ़े ठाकों ठीक ही कहते थे धिर, एक दिन ख तुम जाओ उस्टूरा के लाओ चुड़ाने की जरूवत नहीं उसे वहीं बने लोगा जा बेचा जल्दी से उसके जमानत देया जा जल्दी जा रहे हो तो उससे यह भी कह देना उसके लिए इस घर के द्रवादे हमेशा कले बंद हो चुके अगर इस घर में कदम रखा तुम अशे गोली मातूं का तुम खड़ा क्यों जाता क्यों नहीं उसे मेरे दर्यावाने मकाम में रहने को कैसे न जा सम्झाना जा चलती यह बंब यह यह क्या हो रहा राजा राजा यह सब क्या हो रहा रमेश घर छोड़ना है यह तो सिर्फ एक तता है बहुत कुछ करना होगा यह लो दर्या महन के चाबियां माने कहा है तुम वही रहा माने कहा है तुम वही रहा राजा कि अ्र चाब सिर्फ टे रहा कि अ Hug कि अ कि मौर भाफ भर लतना जो melody रृण्यार्य को्छ उतना है और भी रीजिए। है दोन fellजेझ गूष और चैने मुझे माफ कर दीजिए, मैं आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना, मिर्वानी करके मुझे घर पहुंचा दीजिए मैं कहते हूं मुझे डॉक्टर को बुला लेने दीजिए, मैं अभी आईए ने, मुझे छोड़के मत जाएगी मैं अकेले नहीं मरना चाहता हूं यह चोड़के कंबख्त कहीं अंदर ही लगी है दातर वक्तों के समझ में नहीं आएगा यह सब मेरा ही पुसूर था, मुझे माफ कर दीजिए यू मत कर यह ऐसा को ही जाता है लेकिन सुनिए, मुझे तो यहां कोई भी नजर नहीं आता आप यहां रात को अकेले कैसे रहेंगे यह कि नौकर यह कंबख्त कहीं पहार गया होगा अच्छा जब तक वो नहीं आ जाता मैं ही यहां थैटती ही देखिए करपा करके मैं देखती हूँ नवकर कहा है अच्छा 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 मुझे क fist आच्छा जादन झाम जीए क्या हुआ मालिक, क्या हुआ शर्पार फुब आपका नहों करागे मालिक कुल अजब पर चलाए पर चलाए क्या का मालिक अच्छा अब मैं चाहती हुआ कल फिरहाल पुछने हुआ कि कदे कहीं के जाहा इतनी दिर मरावा था कुछ दिर और रहा जाता क्या बगरता तेरा जात तक दूद का दूद पानी का पानी मिराशी गया मिराशी का भान जाए हाहा अरे इतने खुशो कर कहा जा रहे है रुक्मनी रुक्मनी आज मैं बहुत खुश हुआ की कि दिये चला और सादू संतों को दान दो मैं अभी ठाकोर से जाकर कहता हूँ ठाको तुम्हारे पैसले जे पहले भगवार ने अपना पैसला सुना दिया मैं कब बरात लेकर आऊँ नहीं नहीं मेरे जित्री जी ऐसा नहीं हो सकता मेरा राजा ऐसा नहीं है यह जूट है यह सब जूट है हाहां सब जूटे हैं सब बेमान हैं बस वही तो एक नेक है और पुलिस वालों ने उसे यूँ हवाल आते बंद कर दिया था क्यों मैं कुछ नहीं जानती तुम बड़े ठाकोर के यहान नहीं जाता जब तक मैं अपनी आँखों से नहीं देख लूँ मुझे विश्वास नहीं हो सकता खड़ी क्यों हो जा अपनी आँखों से देख लो मेरा राजा मेरा राजा ऐसा नहीं अलो शंबू शंबू जो पताया याद है ना जी आज़ा व करा हुआ बात क्या है रो जो रहे हो बात क्या है रोक क्यों रहे हो ना ले अच्छा ना लेक है सुनी मैं सुनिये, सुनिये अब दुकुम नाथ में बाल चला गया था सुनिये, सुनिये सुनिये और रात से मैं राज होगी मानता हो मैंना इक तु कुछ गुशाशो को भावात भगाती है तीं दस्वार भगवान भी माबकर देता...आप एक बाइग नहीं करती आगे जी वगर आपको इस गरीब पर दया नहीं आते है आगे ही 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 कर खाली के जिए खाली है चार उतरफ भगवान की दया है चलिए मैं किसी और से नहीं आप से कह रही हूँ तश्रीफ ले जाएए अजी तश्रीफ ले जाने के लिए तो यहां बैठाओं चलिए जल्दी कीजे गाड़ी चलाइए कहां जाना है आपको मंजल का तुपता है रास्ता नहीं जानता ले चलिया गया कौन से मनते जहां मस्ती भरा समा हो हर चीज जुमती हुई हो जमी आस्तमा तुम मैं मत्ती भरा है समा हम तुम है दोनों यहां आखों में आजा दिल में समा जा जुमें दमी आस्तमा मत्ती भरा है समा हम तुम्हे दोनों यहां आखों में आजा दिल में समा जा जुमें दमी आस्तमा मत्ती भरा है समा आई दिल में आज छुपल जी पाहों में बाहें डालो जी गिर न जाएं समालो जी ठीकी हवाओं में ऐसी किदाओं में भोश मुझे है कहा मस्ती भरा है समाँ हम तुम्हें दोनों यहाँ आखों में आजा दिल में समाजा तुम्हें धमिया समाज मस्ती भरा है समाज प्यार से प्यार सजाये तल प्यार के प्यार सजाये तल दिल का ताज बजाये तल पंची भिगाएंगे सब को सुनाएंगे तेरी मेरी जाज का मस्ती हरा है समाज हम तुम्हें दोनों यहाँ आखों में आजा दिल में समाजा तुम्हें दमी आसमा मत्ती भरा है समाज मत्ती है आखों मत्ती प्याज तुम्हें आखों मत्ती आसमाज यह तो वही कलब वाला है जिसने हमको जेल में भीजा था अरे शंकर उठ यार अरे जोने का मौका नहीं है बंदूर दिश्मन को बराबर करने का वक्त आगया चल उठ यहाथ निकल जाएगा कमगत चल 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 यार तो यह चला जाएगा तो बड़ा आफ़त हो जाजां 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 ही जाजां जाजां किया वा कै कैusz कॉछ बो बहृ बोर करुट डाया जिसने उपकंड़ में इसको निपत लेता हूँ चलो जाव पूंकर भीका झालश कर घ ayudar ik हम ठीटला किक्टे dice हुऌ टैट को था इंर एंट ता है एा झालक को ओपोब ह पुट कर्प Aquí टो краं ळीट अट अटा है पजुरा है इा इा मुझा ची है रालुछ कि अच्छान दो इस पर बेखे अच्छान कि अच्छान मैं जा रहा हूं तो इस पर बराबर करना हां छोना मत मुझा इसने बहुत मारा है किसर आपका रिष्ट आपकी अच्छान कर अच्छान कर दो आपका ग्रॉँव से अच्छान कर दो रहा हूं कर दो अचिर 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 कौन है वो अचिर तुम्हेरे काम करना होगा क्या काम मेरे साथ मिलकर शराभी बनना होगा शराभी और मैं मेरे मतलब शराभी की एक्टिंग करना होगा वो क्यों वो अरजवारी है ना वो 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 अपनी भतीजी को मेरे गले मढ़ना चाहती तो हमेशा के लिए पीछा छोड़ जाएगा यह पाथ है तो देखो मैं कैसे आक्टिक करती हूँ चला किसने पुकारा? किसने पुकारा? कोई ने, कोई ने यारो, खता को माफ परो मैं नशे में हूँ किili उषमें मैं। मैं नशे में नशे में… यह क्या है? हम खर्बीम एफे मुहाफर रक्षा नजर में, मैं भी शरावी, तू भी शरावी लो लो पिया वे शरम करने की, शरम नहीं आती तू जर्शे बाते की, शरम नहीं आती तू मुझे से लड़ेगी? मैंने अभी अभी दो गुंद्रों को यू बहर पटग रिया गुलने के बची, अब मैं तुझे बाहर पटगी अरे, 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 यह को शरम नहीं जो बचाओ, बचाओ फिर कभी इदर आई, तो जान सह मार डालूँगी सुन आशी, मेरा ताम हो गया, आशा तू घर चलिज़ए अब तो मैं साच मुझे लड़ना है सुन, सुन, वो तुमे कर दोंगा प्रीज कर, चलिज़ए ठीक, तुखाच जाए कुछ थी यह? मैं पूछती हूँ कौन थी यह लड़की? व लड़की मुझे क्या मार थास्पे मो गुम लई थी मैं उसे पकर लाई बेशर्फ चर्म नहीं आई तुझे मा को यह नादाना दिखाते हूँ मुझे क्या मानन तुम बेवद चली आओगी मत्तमीज मेरे सामरे ऐसे बाते कहता है यह मैं थोड़ी बोल रहा हूँ यह तो मेरा खून बोल रहा है एक नत्तकी का खून खून? और मेरे परवरिश मेरा दूद नहीं बोला इसमें तुम्हारे दूद का क्या दोश मेरा खून ही ऐसा है जाओ मा जाओ मुझा इसी जिंदगी बसक करने को सबने कहा सबने कहा मगन मैं नहीं माली मेरी ममता नहीं माली तुम असलियत को मानना ही नहीं चाहती तो मैं क्या करूँ तुखी क्यों होती जाओ जाओ खुशिया मनाओ तुम्हें तुम्हारा असली बेटा मिल गया और तुम्हे ये भी तो देख लिया के नाचने वाली के आवलाद को आ डिया जागा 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 आज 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 मा आओ आओ ठकुराइन आओ मिलाएं से पूच से पड़ गई कलेजे में ठंडर बोलो तुम तो एतनी खुश हो कि तुमसे बोला भी नहीं जाता क्या कर रहा था तुम्हारा लाजला बगवत गीता का पाट कर रहा था या रंगलिया मना रहा था बस और कुछ नग कहिए अब तो दूसरों की जबान से उसकी तारिफ भी नहीं सुन सकती क्यों ठीक है नहीं आज मेरी आखोने जो कुछ देखा भगवान किसी दुश्मन को भी ना देखा हाँ शक्राइन आज तुम्हें पता चल गया हीरा और पत्थर किसे कहते हैं हम मैं ना जानके थी कि मेरी उम्मिदों के महले इस तरह मिठे में मिल जाएंगे अब आप जाहिए बड़े ठैकों से रमेश के शादे के बाद बख्के कराईए जाहिए तो तुम्हा आगे ही रास्ते पर चलो अच्छा हुआ सुबह का भूला हुआ अगर शाम को घर वापस आजाए तो भूला नहीं कहलाता हूँ क्यों मानते हो मेरा तजूरवा मैं बार बार कहे रहा था एक दिन खून बोलेगा और जरूर बोलेगा अब बोला की नहीं हाँ बले ठाको भगवान के द्यादे सब उसी बर चल गई लेकिन अब मंगनी के दस्म पूरी करें जस्वन मंगनी व्यादोनों हुए समझो लेकिन मैं सोच रहा था रमेश को एकार मौके के लिए भेदने तो अच्छा ही था क्यों भई जस्वन बाद ही है दोनों नए जमाने के हैं शादी से पहले दूसरे को जान ले तो अच्छा ही है अच्छा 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 भेद ले अ कर दो यहां कियोंग आए क्यूंद गांग दुंगा दुंगा टुंट थैए तो में तैया यह आने की जगए नहीं तु घर गाला को पैस्ट यह हमें आज शेखे नहीं तुछ अुछ तुझे यहां किसी ने देख यहां तो ठाकु साप की बदनामी होगी जाड़ी धर जाओंगा मामा आप घरनी जाओंगा क्यों? क्यों कैसी? मामा अगर पिता जी ने देख लिए न तुम जो तुप से उड़ा देंगे अगर के तुप सब दर्वाजे बंद हो गए क्या बात हो? मैने चोरी की मामा चोरी? पिताजी क्या अंगोटी अरे चोरी नहीं मैने शराब भी पी शराब भी जुआ खेला घर में जितने सबको गालिया देकर चला जाए सबको गालिया? चोरी की? हा मामा शराब भी? हा मामा जुआ खेला? हा मामा सबको गालिया दे? हा मामा जीते रहो बेटा, जीते रहो तूही मेरा अस्वी भांजा है अपने तो खांदान की खासियत ही है जिस ठाली में खाओ उसी में छेद करो कले यह से लिए हाँ इस कदर तेरा तसवर कभी बढ़ जाता है इस कदर तेरा तसवर कभी बढ़ जाता है आई ना देखो तुम तेरा नजर आता है जाने के साचा तू किया दे बेदर्दी बालों जाने के साचा तू किया दे जानी केसा जादू किया दे तामरिया जालू जानी केसा जादू किया दे ये बाद जानी केसा जादू जाने कैसा जादू की आरे बेदर्दी बालों जाने कैसा जादू की आरे सांग वहिया जालों जाने कैसा जादू की आरे तिरी बिना तो हमें निल पिना ते तेरी बिना तो हमें नित पिनाती सारी रात होए पेरी जान खबराती जान खबराती आप जाने कैसा जादू कि आरे बेदर्शी बालों जाने कैसा जादू कि आरे सांवरिया जालों जाने कैसा जादू कि आरे इथर तो आप इधर तो आ मिर राजा तुछे हमारी कसम हो तिरे बगेर भना जैसे दी सकेंगे हम तिरे बगेर भना जैसे दी सकेंगे हम जाने केसा जादू किया रे बेरंदी बालों जाने केसा जादू किया रे सांबर्या जालों जाने केसा जादू किया रे माइक, आज तेरा दूसरा बेटा नजर नहीं आता बापा सुक्से तो है न माइक, माइक, माइक करता कर दो माइक, आती अ अच्छा माई अबने जासा भगवान तुम्हे शानती दे शानती तो तू ले गया है पगले अब तेरे बिना शानती कैसे अच्छा मेरे राजा मा की सेवा तो करता नहीं उल्टा उसे परिशॉन करता है तुझे मा की याद नहीं आए तुझे अइनसान सब कुछ भूल सकता बर अपनी मा को नहीं भूल सकता अपर मेरी माँ शिर्ट ओड़ और झां माँ चोड़कर बोल ती जाए आए जाएगा और ते इरे भीने एक हर बड़ा चुना लगता है देखना कि यह कुपड तेरे पजने के कि इसकत तुम्हे देखने को लिए पूंगे कि तुने कहतार न चुरॉड ने ही देखनाजाता मैं मान का बुरा मान किया, मैंने मारा, इसलिए रुड़ गया है तू, पगली, वक्त पढ़ने पर साय भी साथ छोड़ देता है, लेकिन मा हमेशा अपने बच्चों को सीने से लगाया रखती है, मेरे लाद, सुना ठाप राएं, पेटा, पेटा, मा, बड़े ठापर रादी हो गए, ये कौन है, पिता जी, बुजर्ग जोतिश विद्या जानते हैं, मा इन से कुछ पूछ रही थी, अच्छा, क्या कहते हैं सादू महराज, कहते हैं, हमारे दो बेटे हैं, गलब, बिल्कु गलब, हमार विदेख लगका है, वणी को कोन टाल सकता है, बाबा, थैर, को आजी का मिने चाल़, आहिए, आहिए, आहिए! तो पाजी निकाचा निकाच कर से फिर कभी इस घर में आया तो तेरी लाश ही जाएगी यहां से जाओ अच्छा हुआ तुम आ गए अरे सुन्दर आशा बीट्या को भेज़ दो जी बहुत अच्छा मालीक आज कल शादी से पहले थोड़ी जान पहचान हो जाए तो अच्छा ही रहता है क्यों तुम्हारा क्या ख्यान है चासा जी आप तो हमेशे इंतेहन लेते हैं अब आप नहीं मेरा यह मतलम नहीं था यह तो तुम लोग आजकल आजादी का जंडाल यह घूम रहों अरे हमारे जमाने में तो लड़किया चार दिवारी में बंद रहते थी और मर्द अगर अ आजी खाओ, अभी तो तुम जवान हो, हम जब तुम्हारी उमर के थे, तो सख सफाचच कर जाते थे पूछ ले ना, जस्वान चा, पीता जी से क्या पूछू चाचा जी, आप लोगों के जमाने में तो असली घी था, अब मैं आज कल दोड़ा नकली से डरता हूँ अलो आशा आगे, आओ बित्या, आशा इन्हें पाचाना तुमने, यह है रमेश, अपने जस्वान का लड़का, नमस्त, बैठो बैठो, बैठो, बैठी, बैठो क्यों आशा देवी, आपने अपने पुराने शहर घूंकर देखा या नहीं, काफी बदल गया है, जी, अवे दिक तो नहीं देखा, तो फिर चलिए न, मैं आपको सब कुछ दिखा लाता हूँ, चैसा जी हम लोग जाएं, हाँ, हाँ, क्यों नहीं, लेपि पिटा जी आद म मुझे माप किशेगा क्योंकि आज मुझे बहुत जरूरी काम से बाहर जाना है, नहीं बेटा घर आये महमान की बात नहीं चालते, जाओ खूंबाओ, जाओ बिता जाओ, नूमस्ष जाओ, जाओ. रोगो, रोगो, रोगो क्या बास, गाड़ी क्यों रुखवा रहे हैं? मेरा दोस्त नहां रहता, बहुत अच्छा दोस्त है मैं उसको आपके साथ मिलाने चाहता है देखिए, ये जगा मुझे कुछ अच्छी नहीं लग रहेंगी अच्छी, मैं एक मिर्ट में आए अच्छा अरे, ये तुन यहां कैसे? मैं? अरे वाग, तुम्हें देख करें तो मैंने गाड़ी रोग दी अच्छा जल्व आउ ना तुम आते हो या नहीं, जल्व आउ एक जमाना था जब तुछ विराज संयुकता को लेके भाग गया था और आज जमाना ये है कि संयुकता किसी विराज को लेकर भाग रही है आइए आइए, तस्थीप लाइए मेरे मामा है मामा मामा सबी मिल जाएंगा आप अंदर तो आया सरकार चलिया ना मैं मामा चलिया ना सरमाते क्यों है वालेकुमसलाम ताली कांगी आशर क्या देख रही है तुम ही ये इंसान को क्या हो जाता है आशर चंद दिन पहरे मैं तुम्हारा कुछ नहीं थी, तुम भी मेरी कुछ नहीं थी और आज देखो, हम दोने कुछे से अलग नहीं रहना चाहते हैं बताओ तुम्हें से क्यों हो जाता है ये तुम्हें खुद भी नहीं जानते है पाशा, एक बात पूछू तुम्हें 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 जाननी कोशिक है तुम्हें, क्या दा ओ, कहा रहता है नहीं तो और अगर अगर मैं तुम्हें ये बताओँ मैं एक अच्छे खान्दान का रर्का नहीं हूँ, मैं बुरे महलों में रहता हूँ, मैं बुरा आद्मी हूँ होगे तुम तु हर बात मज़ाद में उड़ा देती, मैं सच कह रहा हूँ, आशा मैं तुम्हे अपनी असलियत बताना चाहते हूँ मगर मैं जाना नहीं चाहती हूँ, तुम जो हूँ, जैसे भी हूँ, मेरे हूँ अच्छा तो बात पक्ती हूँ, बिलकुल पक्ती हूँ हाँ बढ़े थाकुर, कल हम लोग लल्की को ठीका लगाने आ रहे हूँ मैं सब तयारी करनूँगा आशा कैसे हूँ जी अच्छी हूँ अच्छी हूँ अच्छी हूँ हाँ बैठाकुर, आप चलाँ अच्छा जाँ पिता जी चाचा जी किसकी मंगनी की बात कर रहे थे? तुम्हारी बेटी, अब तु ब्यालायक हो गई है मुझी ये काम जगते कर लेने दे मैं आपको इतना ही भार लगती हूँ नहीं नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था लेकिन तु जानती है आशा कोई बेटी हमेशा के लिए बाप के गंदी रहे लेकिन पिता जी मैं मैं भी शादी नहीं करूँगी ये क्या कह रही है कल तो वो लोग तीका लगाने आ रहे आपने ये फैसला करने से पहले उसे पूचता लिया होता बस इतनी सी बात से नाराज है बेटी अगर तेरी ये शादी में आज क्या करता तो जरूर तेरी राए लेता लेकिन ये बचन तो मैं तुम्हारे पैदाओने से पहली दे चुका था तो आपने मेरा बेहा भी तबे कर दिया होता जब मैं गुडियों की शादी रचाया करती थी उस खेल के साथ मैं ये खेल भी हज कर से लेती पराज तुम्हे अपना भला बुरा खुद समसकती हो इस शादी में भी सब भला है बेटी रमेश अच्छा लडगा है और खांदान भी बराबरीगा है लेकिन पिता जी मैं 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 तो किसी और को चाहती हूँ क्या क्या गा तुमने कुछ नहीं आज तुमने मेरी गर्दन शर्म से जुका दी क्या मैंने तुझे इसी लिए तालीम दी थी इस खांदान के इज़त तो सरे बाजा निलाम कर भी बैची मैंने इज़त नहीं बैची अगर आपके ऐसे ही विचार थे तो आपने मुझे इतनी उची तालीम क्यों दी हां उची तालीम इसी लिए दी चाती है इस खांदान के पुनाने और पवित्र उसुलों को तो दो बेचानम बनकर बाप के साथ जबाब लड़ाओ मैंने सची बात कही थी आपका अपमान तो नहीं किया नहीं नहीं तुने मेरी इज़त बढ़ाईगे खांदान का नाम रोशन किया है आपको खांदान की इज़त का पहाँ खायल है लेकिन अपने लड़की की जिन्देगी का कुछ भी खायल नहीं तो तुझे इतने उच्छी तालीम देता इतने नाजोर से पालता लेकिन पिताची मैं कुछ नहीं सुना चाहता अपने खांदान की इजदत के लिए आउलाद तो क्या खुद अपनी जानली चावर कर सकता हूं यह मंगी होगी और कर रहेगी जाओ तो अपने मंगनी है उसी इंगलेंड जिचन से हां क्या मारी मंगनी हो रही है अरे वाह बढ़ाई हो रवेश बहुत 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 बढ़ाई हो तुम कल आ रहा हूं हो ना नहीं रवेश तुम तो जानता हो कि माँ नहीं आजाए मगर सुनो मदूर से देखने हूं हो तो फिर वादा रहा हा हा ह सच कर तो बादा कर तो अच्छा के मंगनी हो रही है कितना अच्छा जहान वाले तिरे घर चरा जलते हैं हमारे दिल में मगर दिल के दाग जलते हैं लुती जिल्दगी यार घं मुस्कुराएं तेरे इस चाहते हम बाज आएं लुटी जिल्दगी यार हम मुस्कुराएं तेरे इस चाहते हम बाज आएं लुटी जिल्दगी यार दिल्दम का जलते हैं गले हमके मिलकर खुशी रो रही है गले हमके मिलकर खुशी रो रही है चमन हस रहा है कली रो रही है चमन हस रहा है कली रो रही है जुनी एक पल में कहारों के साएं तेरे इस चाहते हम दाज आएं लुकी जिंदरी गिरीब जुनिया घर बनाने इस तरिये जला आशिया आप जजाने इस पहले है हाए है हाचुप है जमाना बना कर मिचाए है तेरे इस चहाते हम बाद आए लुकी जिल्दगी आद हम मुस्कुराए है है तेरे इस चहाते हम बाद आए लुकी जिल्दगी कि अधर कल तक हम दोनों जोस थे और आज होगा संदी मालिक रानी बिटिया तो आने सिंकार कर रही है क्या हा मालिक जस्वन मैं अभी आता हूँ आप ठरी मैं जाती है मेरी बहुत जरूर शर्मा रही होगी ऐसे मौके पर बाप नहीं मा बेटी को लाया करती है अरे खोशी के समय रोया नहीं करते बेटी आप तुम जिसर मैं अपनी बहु बनाने के लिए आई थी चाप और हदनाम सिंग की जर्थी जिलाए से जिजी सीख कर आई थी मैं अभी जाकर पूछती हूँ कि असली नकली के इंतिहान लेने वाले पहले तु खुद बता तेरी आउलाद असली है या नकली तु जिसी आवारा कि उनुसे मा शच्थ तुम शर्मानी चाहिए मैं अपसे अपनी इज़त की भीक मागती हूँ मा इज़त और तेरी उससे तो तुने एक बता शराब के बदले में देशिया है बेशर उससा तेरी इज़त कहां गई जब तो शराब के नशे में नाच रही है नहीं नहीं तूने तो अम्रत किया था ज्टी कहींते मैं सेच कहती हूए मेरा इज़त्वार कर तो प्रकाक मैं जूटी हूँ मेरी आँखो पुश देखा उससथे वा सब जूट है वो सबत सम्ने अपने प्यार के लिए किया था सच मा, हम दोनों ने ढूंग रहा जाता, मा ढूंग रहा जाता? क्या कह रही हूँ? मैं सच कह रही हूँ मा उन्होंने मुझसे कहा था कि तुम अपनी भातीजी से उनकी शादी करना चाहती हो और अगर हम लुख शराबी के एक्टिम करेंगे तो तुम अपना इराधा बदल दोगी उसकी मुझे भी दूका देगी अब तुम ही फैसला करो मा थोड़ी देर की बेशर्मी छुपती यह जिन्दगी भर करोना अब मुझे ठीका से लगाने दे नीचे सब लोग इंतजार कर रहे है यह सब सुनकर भी तुमने यही कहा घबरा गई बेठी अब मैं तुझे ठीका राजा के लिए लगाऊंगा रमश के लिए नहीं लेकिन यह सब कैसे हो सकता है पगली राजा भी मेरा ही देता है बापका बीटा यह बड़ी नंबी कहानी है किर अबेसा हूँ अबाव मेरी टीव पूबाव मेरी अच्छाव अशाइ किर्दिम किर्दिम आदा सो भाग्यों में तिरो हो बेती आदा सो भाग्यों में तिरो हो बेती आदे तुझे आज हुआ क्या है मामा मुझसे आज नहीं बजाया जाएगा चोटे उस्ताद आपसे कोई मिलने आया है मुझसे आप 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 क्या कर रहे हैं अरे यह आप अप्रमदा रखी है आज मिलने की बात थी ना तुम में ही रख तके मैंने रख ली अच्छे खासा लग रहे हो देखे देखी थेरो जीद रख दिशने तो दो तुम यहां कैसे आज आज मैं बहुत खोश हूँ भला बताओ तो क्या बात ही सकती है तुम यहां नहीं आना चाहिए बड़ी मजेकी बात ही तुम तो सोच भी ने सकते अच्छा बाबा हाथ नहीं लगाती भागते क्यों हो वो बाद पताती हूँ मैं जी किसी से मंगने ही कुछ दो जानता हूँ बधाई हो कैसे मालूँ मैंने देखा था मुबार्क पाद उसक नहीं दे सका इसलिए आप दे रहा हूँ यह तुम क्या कह रहे है भाग्यवान बड़ा घराना है और रमेश के तो अच्छा लड़का है यह जूट है सब गलत है मेरे मंगने तुम्हारे साथ हुई है पाशा हाँ मा ने तुम्हारा ही नाम लेकर मुझे टीका लगाया है मा तुम्हें किसने बताया कि मैं कौन है बड़े बन रहे थे ना माने मुझे सब कुछ बतातिया है मैं सब मुझे जान गई हूँ तो जो बात रह गए वो भी जान रहा मैं तुम्हार साथ शादी नहीं कर सकते क्यों नहीं कर सकते क्यों जानती हो कि तुम कौन हूँ एक बहुत बड़े घराने की लड़की और मैं एक नाशने वाली के आउलाद कोठी का तबल चीए मैं नहीं मानती हूँ तुमने कभी मेरे बारे में जानना नहीं जा आओ मेरे साथ कहा अपनी आखों से दीख लो कि हम कौन है क्या करते हैं किस दुनिया में रहते हैं आओ मेरे साथ अपनी आखों देखों इसे कोठा करते हैं यहां मुझरा होता है बड़े बड़े रईस खांदानी रात के अंधेरे में यहां याशी करते हैं यहां जवान लड़कियां पड़ाय मर्दों के सामने नाच नाच उनका दिल बहलाती है और जानती हो मैं क्या करता हूं उनके साथ तबला बजाता हूं और जब यह मन चले उनके आदाओं पर फिदा होकर चांदी के सिक्के फेकते हैं तो यू अदब से सर चुका रहा है बस करो बगवान के लिए बस करो अब मुझसा सुनना नहीं जाता बस? अब जानती हो क्यों तुम्हारा और मेरा मिलाब नहीं होसकता कहा तुम और कहा मैं इस गंदगी आए तुम यहां से चलो मैं तुम इस गंदगी से दूर ले जाओंगे मैं कहां जा सकता हूं मेरा तो यही घर यही ठिकाना हम जैसे इसे छोड़के भला और जाही कहा सकते हूं हम थेरे नाचने वाले गाने वाले समाज में हम जैसोती और कोई जगाने इतना भी नहीं जानती हूं मैं इतना ही जानती हूं मैं तुम से प्रेम करती हूं प्रेम? मुझ से? हाँ मुझे और किसी की पर्वा नहीं है मैं तुमसे प्रेम नहीं करते यह जूट है, सब जूट है मेरी कसब खाकर कहो कि तुमसे प्रेम नहीं करते रखो जट पहा और कहो कि तुमसे प्रेम नहीं करते को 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 ना वेते क्यों नहीं कि तुम लोग समझने की कोशिश क्यों ने करते हैं ये मेरे प्रेम का सवाल नहीं मेरे पिताजी उनके खांदान की इज़त का सवाल है आशा आशा तुम उस घर की आमानत हो तुम अब बहु बन कर उस घर में जाना है आशा मैंने आज तक चुकुछ भी किया मैं उसे मुट्टी में नहीं मिलने तुम आशा मैं चाहता हूँ किसी तरव घर आबाद हो जाए मैं उसे रोशनी में जगमगाता हूँ देख में चाहता हूँ लेकिन उस घर के जगमगाने से तुम्हारे घर में तो उजला नहीं होगा घर में नहीं आशा, मेरे मन में होगा यही एक आरजु है जो पूरी हो जाए यह भी पूरी नहीं होगी अगर मैं उस घर में कभी बहु बनके गई तो मैं तुम्हारे ही पत्नी बनके जाऊंगी आशू भरी है यह जीवन की राहे कोई उन से कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है यह जीवन की राहे कोई उन से कह दे हमें भूल जाए आशू भरी है वादे भुलादे कतम तोड़ दे वो हालत पे अपनी हमें छोड़ दे वो ऐसे जहां से क्यों हम दिल लगाएं कोई उन से कह दे हमें भूल जाएं राशू भरी है बरबादियों की अजब दासता हूँ शबनम भी रोए मैं वो आसमा हूँ तुम्हें भर मुबारत हमें अपनी आहें कोई उन से कह दे हमें भूल जाएं आशू भरी है ये जीवन की राहें कोई उन से कह दे हमें भूल जाएं आशू भरी है आज मेरे पाउंटर्ज मुझा बहुएं मन्जर के इतने खरीब लाकर अप कौन सा इंताहन ले रहे माँ पाप घरबार को छोड़ने की हमत तुम ने थी दुनिया भर के दुख सेहने की ताकत तुम जी थी बस अब इतना और करतू आशा का मौ मुझ से चेह रहे किसी तरह मुझे उससे तूर करतू वो रमेश की तुलिंद बन कर उस घर में जारे लिए जिस घर को आबाद देखने के लिए मैंने अपने भाई को धोका दिया थोड़ी सी ताकत और दे तू मालिक कि हस्ते हस्ते मैं आशा को बहू बनते देदे समेश रमेश मेरे भीजी अच्छा दोस दिन दिया तुमने भुजाया था मुझे धोका देने वाले भगवान नहीं तुम थे रमेश अच्छा हुआ भगवान इतना अन्याई नहीं निकला उसने मुझे ठेक वक्त पर भेज़तिया वरना वरना तुम्हारे यही प्यारा भाईया तुम्हारे दिन से भी छेल जाता क्या कह रहे हो रमेश तुमने ऐसा कौन सा कुनाई किया था तुम जिन के चरन पकड़ना है मैं उनी चरनों के सागन खागर कहता हूँ जिसका जो हक होगा उसी को मिले रहा रमेश सैथा जी रमेश तुम इतनी रात गई यहां कैसे मुझे आप से एक बात कहनी है हां हां कहो मैं हां जाचा जी मैं कहो क्या वात है बेटा मैं आशा के साथ चादी करना नहीं चाहता हूँ जरूर आपस में जगड़े हो तभी तो कहो आशा इतनी उदास क्यों है आव रमेश सुला करा दूँ तो फिर क्या बात है क्या बात है मैंने आपस ऐसा भी तो नहीं कहा ऐसा भी तो नहीं कहा ये भी नहीं कहा वो भी नहीं कहा आखिर बात क्या है बस मुझे इतना ही कहना था मैं ये शादी नहीं करूँगा रमेश तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है शादी भिया कोई गुड्यों का खेल नहीं के आज खेला और कल तोड़ा मैं मजबूर हूँ काचा जी चुब रहो ममी के लोग तुमारी मजबूरी कहा चली गई कि पहला इंकार करते है जासॉन का है मैं विए उससे चकर बात करता हूँ पिता जी से कहने की क्या जरूरत शादी मेरे साथ हो रही और मैं इंकार करता हूँ तुम शादी नहीं करोगे तो क्या मेरी लड़की घर बैठी रहीगी? यह तुम मुझ पर आशान नहीं कर रहे थे, मैं तुम पर तुमारे बाप पर तुमारे खांदान पर आशान कर रहा था जशा जी, हाँ हाँ, वो तो हन्नाम जी ने अपनी दोस्ती का फर जगा किया था, जब सारी विलादर ने जशान से कहा था कि कोई उसके घंड़की नहीं देगा, उसक्त मैंने उसका हाथ ठाम लिया था, और आज उसी का उलाग मेरी नाट काटने पर तुली हुए, तुम सब क रावी नो, मिखल जाओ यहाँ से, जाओ का पताजी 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 अलो राजा मैं बेनर जी नर्सिंग हों से बोला हूं समझे के नहीं नर्सिंग हों हाँ समझ गया लेकिन यह अस्पताल का क्या मामला है एक आदमी बुरी तरह से जखमी हो गया है तुझे उसे खून देना पड़ेगा उन देना हो अरे किसे खून देना होगा रमेश तुम सा मैं अनगल दे हां हां आता हूं लेकर शिस्टर मेरे पिताजी कैसे है डोंट वरी उनको खून दिया जा रहा है मिस्टर राया कल सुबा आप फिर आजाएगा शायद खून दिजरूर पड़ेगा बेटी मेरा हाथ भी ठीक हो गया बेटी थाकर सहाब नफ्स्तों देखने दी जिए और आप बैटी मुझे नइस jourगी मिल गई पिताजी, ज़रूर मुझे किसी ठाकूर ने खुन दिया है, ठाकूर का खुन ही ठाकूर से मिल सकता है, क्या बात करते हैं ठाकूर साहब, हर इंसान में एक जैसा खुन होता है, चाहे वो अफ्रीका की जंगलों में रहता हो या हिमाला की तरही में, डॉक्टर, हम सूरद हमारा खुन हर आदमी से नहीं मिल सकता, आल राइट, करी आद, करी आद, करी आद, पिताजी, आप भी हजारों साल की बाते करते हैं, यह साइंस का जमाना है, और यह साबित हो चुका है, कि हर इंसान में एक जैसा खुन होता है, अच्छा, तो तू भी लेक्चर देने लग क्या नाम है उसका, जी, हाँ, हाँ, बोलो, वो, वो ही है, पिताजी, जिने में, जिने में, अच्छा, समझ गया, जिसके लिए तू कह रही थी, वही ना, बेटी, भगवान जो कुछ करता है, अच्छा ही करता है, अच्छा हुआ रमेशने इंकार कर दिया, अब मैं से कहूंगा कि तुम्हारे लड़के से लाग गुना अच्छा लड़का मैं धोन सकता हूँ, घबराओ नहीं बेटी, मैं तुम्हारे शादी उसी के साथ करूँगा, लेकिन पिताजी, वो भी चस्पन तंकल के बेटे है, अच्छा, तुम्हारा मतलब राजा से है, उस नर् सब कुछ सुना पड़ेगा, आप इने कहा थाना, एक ठाकुर का फून ही दूसरे ठाकुर के फून से मिल सकता है, तुम्हारा मतलब साफ है पिताजी, उन्हें के फून से तु आप अच्छे हुए है, यहां तक आपका हाथ भी ठीक हो गया है, जब आप कारून का फून एक खालन एक रेख ड़ाए है, तो फिर आप उन्हें बरा वरी का क्यों नहीं मानते है? बोलिये पिता जी, जवाब क्यों नहीं देते हैं? मैं समझगी, आप दुनिया से डढ़ते है, समास से डढ़ते है मा, मा किसी से जनेया डरते हुए है जब सच्चाई को सच्चाई क्यों नहीं मानतें, क्यों नहीं दुनियावालों को चिला कर कहतें किस तब इंसान बराबर हैं तुमने ठीट कहा बेटी, आज तुमने और डॉक्तर ने मेरी आंखें खोल दी मैं जिमगे बर अंधेरे बबातक तारा बेटी, अब मैं नहीं बढ़कूगा बताची अब मैं नहीं बढ़कूगा मेरे अची बहुत आपूर कैसे हैं? मुझे अभी भी खबर मिली कि तुम नर्सी वोम में हुशिदा भागता हूँ चलाया अभी कैसे गिर गए? यह जाकर अपने सपूत से पूछो रमेश से? हाँ उसी से कल आकर उसने इंकार कर दिया कि वो शाली नहीं करेता रमेश ने इंकार कर दिया? मैंने बड़े ठाकूर यह कैसे हो सकता? यह नामंकिल है मैंने तुम लोगों का अच्छी तरह पैचान लिया है तुम लोग मेरी नाक काटना चाहते थे जाओ जस्वंत मैंने और लालकाट मुल लिया है यह क्या कहते है ठाकूर? मंगनी के बार रिष्टा नहीं तूटा करता है शादी रमेश की साथ होगी मैं कुछ नहीं सुनना चाहते ठाकूर साहब आपसे मिस्टर गाजा मिलना है जस्वंत यह है मेरी पसंद ओ तो तुम इससे शादी करना चाहते है तुम जानतों यह कौन है मैं अच्छी तरह जानता हूँ लेकिन आशा की शादी इसी के साथ हो प्लीज थाकूर साहँ अब आप तशित लेगें इन्हें आराम की साथ दुरेगे अच्छा डाक्टर बड़े थाकूर तुम बीमार इसलिए मैं बहत करना नहीं चाहता लेकिन तुम कान खोल का सुन लो आशा की शादी रमेश के साथ होगी ने तो मुझ से बुरा कोई नहीं होगा तो तुम भी सुलो आशा की शादी राजा से होगी और जल से जल होगी अरे यह सब क्या हो रहा है आज मैं अपने जिंदेगी की सबसे बड़ी बाजी हार गया बड़े ठाकुर आशा की शादी मुझ से करना चाहते हैं है बड़े ठाकुर तुछ से शादी करना चाहते हैं हो मारा पापड़ वाले को मेरे शेर तु इसे हार कहता है यह तो जिंदगी की सबसे बड़ी जीत है फोरन करडाल शादी समयने कोशिश करो मामा कमाल है हाथ में आई हुए दुश्मन को छोड़ा है अरे बड़े ठाकर को नीचा दिखाने का यही तो वक्त है और तू पीट दिखा रहा है क्या कह रहे हो मामा सब कुछ जानते हो और ऐसी बाती करते हो जब तक मैं आ रहा हूंगा इस हमार कभी खत्म नहीं होगा मैं शेर छोड़कर चलेगा ठीक है जब तू यहां रहना नहीं चाहता तो फिर मैं यहां रहकर क्या करूँदा तेरे सिवा इस दुनिया में मेरा कॉफ क्या करें जानते हैं विद्धारी आया सरकार सब लो कहां गया है जी मालकम कहां शादी किस की शादी वाभू की आशा बडिया के साथ शादी राजा के शादी आशा के साथ तो ठाकुर ने अपने जिद पूरी कर ली है ठाकुर तुम ये क्यों भोल गये के मेरी रबो में भी खूल गये माली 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 यह आप क्या कर रहे हैं अच्छा के तारी मैं आपको नहीं जाने दूगा दुनिया से किनारा करने वालों के लिए बरारत सबसे बड़ा तीरत है चलो वहीं चलते हैं हाँ मेरी एक पुरानी शागिर मुन्नी वाई वही रहती है खाने पीने की कोई तकलिफ नहीं होगी कहीं चलो मामा यहां से भाग चलो मां से भाग कर कहां जाएगा पैंजी आप यहां मैं अपना बेटा लेने आई हूं आज मैं तेरी शादी कर रही है और तु भाग रहा है मा मा समझने की कोशिश करो तुम सब पिता जी का दुख क्यों नहीं समझते वो भी ठीरे मान जाएंगे वटा मैं यह शादी मैं तुम इंकार कर रहा है इसलिके शादी रमेश से होनी चाहिए यह नहीं हो सकता आशा मेरी भावी है और भावी से बिया के लिए सोचना भी पाप है शादी तुम्हें करने पड़ेगा बेटा जित मत करें सब ठीक ही कह रहे हैं मामा तो यह क्यों नहीं समझता बेटे कि आशा एक शरीफ घराने के ब करकी हो तुम कुछ ही करो मैं यह शादी नहीं करूगा यह नहीं मेरा आखरी अखरी फैसला है आशा की शादे तेरे सथी करो मैंने उसे वच्छन दिया यह मेरी इज़त का सवाल है मालकिल चलते चलिए नहीं तो घर बरबाद हो जाएगा क्यों क्या हुआ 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 अपने जीते जी तुम्हारा सिंदूर नहीं मितने तुमकर अच्छा परबंचुर। बड़े ठाकुर की जब चाती है। सुन्द है। जी मारी। देखो आशा भी जाता है। बहुत अच्छा भाए। क्या दिविया में एक कर इसना कोई बता है। बड़े ठाकुर। अभी तक बारात नहीं आई। बारात नहीं आईगी ठाकुर। अकर बारात आई तो थावन कुन को मैं खुन से बार दूँगा। लो तुले से पहले दुले के बाप आप आगए। आओ आओ जस्वन। जबाम फखाल कर बात करो ठाकुर। नर्तकी की अलाद मेरी अलाद नहीं हो सकते हैं। लेकिन जस्वन। इसका क्या इलाज है। ठाकुराइन तो दोनों को अपना बेटा कहती है। अनान शिंग। मारा खुन सपयत हो गया। तुम कोठे वारों से रिष्टा जोड सकते हो। मैं नहीं। अब भी आँखी खोलो जस्वन। तुम्हारे चिराक से मेरे दिल में रोशनी होगी। और तुम अभी सकंधेले में पढ़े हो। खुन, खांदान, सब अक्वास है जस्वन। दुनिया में पाइदा होते वक्त न कोई अच्छा होता है न कोई बुरा। जैसी परवरी शोगी, वैसा ही आदमी होगा। और तुम्हारे तो दोनों ही राय है। खाकुर, मैं तुम्हारा उप्देश तुनने नहीं आया। मैं तुम से ये कहने आया हूँ कि आशा की साधी रमेश के साथ हूँ। जस्वन, सबान पर काइम रहो। ये हम बताय था कि दोनों में से लाड़का मैं पसंद करूँगा। और मेरी पसंद राजा है। पसंद करने के समय बीच चुका। तुम मुझे और ज्यादा धोखा नहीं दे सकते। जस्वन, हट से आगे नबढ़ो। हाँ, सची बात कर भी लगती है। मैं तो सिर्फ ये जानता हूगा। तुम शरी जानते हैं। ये शादी होगी और बरूर होगी। तुम चुप रहो। क्यों चुप रहे हैं। तुम सब चाई को जान से दबाने चाते हो। हमेरी बोलेगा हक है। हाँ, मैं समझ गया। तुम सब कान खोल कर सुन लो। मंनी रमेश कर दो। और शादी भी उसी के साथ होगी। नहीं तो मैं यहाँ खोल जिनक्या बहातमा। और तुम खुल भाग कर जिन्दा वापी से ले जाओगे। हट जाओ धरम थे। ठाकुल लड़की मेरी है। जिससे जाओ शादी कर सकता। अगर हम बता है तो उठाओ बम दू... और दिनाओ भाणी। अठाकुल ऐसा ही होगा... पिताजी। जाकी। बताओ जो मजे पिताजी का... अजा। अजा जले कर मेरे। अजा। अजा। मा, शुक्र मालेका मा, शुक्र मालेका गोलिन मुझे लेकी नहीं है को, सुटा। हम जिसे नीच एक गुली से नहीं मत दो बहुत सख्ट जान एक गुली और मार दीजिए आप मारना ही चाहते हैं मुझे मारिये इन लोगों ने आपका क्या बिगाड़ा इस पसाद की जड़ तो मैं है मैंने आपको दुख दिया आपका चैन मैंने लूट रखा मुझे मारिये मारिये ना मैं नाचने वाली की उलाद हुए कोटे का तबल जी समाज के सड़ा हुआ अंग इस सड़े हुए अंग को काट दीजिए काट दीजिए इस सड़े हुए अंग को इसे कोई पाप नहीं है समाज की भलाई है, मारिये, मारिये ना पिताजी देखिये, इसे पड़ा आपका क्या मानो सकता हूँ कि भरी मैसिल में नाचने वाली के आउलाद एक ठागुर को अपना पिता कर मारिये पिताजी मारिये पिताजी मारिये पिताजी मेरा दूस्टा, मैंने तुझे बहुत दुख दिया, तुझ पर मने बहुत जलुम थी, मुझे माफ कर दे, मेरे बेटे मुझे माफ कर दे, आज तुने मेरी आखे खुल दी, ऐज मुझे पता चला, खुल धी, झौच है परवल, देदा आज से, आज से तुम दोनों मेरे बेटे हो, उम दोनों को मुच्ने कोई जुदा नहीं कर सकता, कुई जुदा नहीं कर सकता, जवाब नहीं है तुम्हारा, आखिर मेरा लड़का हजब करी गए ला फैर मुझे कोई गम नहीं, दूनों दीपक तुम्हारे ही घर में जल गए अच्छा, अच्छा बाके बिया, बाके बिया, कहा जारे बाके बिया वहीं, जहां तुम्हारे समाज ने मेरे लिए जगर बना दी है तुम्हारे इस मंदिर में बुझ जैसे मिरासी का क्या का नहीं नहीं बाके बिया, तुम मेरे भाई हो, आज मेरी आखे खुल चुकनी है बाके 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 बड़े ठाकुर से तो पूछलो, नहीं तुम्हे भी मेरे साथ ही ना चलना पड़े बाके, मुझे और शर्मिंदा न करो बाके ऐसा, तो फिर मेरी बहु कहा है हाँ, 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 बाई ठाकुर, जाजाँ, बहुदानी को तो लिखा चलो, बेटे बूञती, मुझे बच्छे पूचे बहु जाए बच्छेऊ, मुझे बहुदा बच्छे बच्छे बहुदा बहुझे कि उंपवी